नंबर फोर में देख लेते हैं यहाँ पे क्या पूछा गया है। Can microorganism be seen with the naked eye, if not how can they be seen. तो इसमें बोला microorganism हम अपनी नंगी आंखों से देख सकते हैं, अगर नहीं देख सकते तो कैसे देख सकते हैं, हमें यहाँ पे ये बताना है। तो ध्यान से देखना, microorganism are too much smaller, वो क्या होते हैं, काफ़ी छोटे होते हैं, that they can not be seen without naked eye. तो हम उन्हें अपनी नंगी आंखों से नहीं देख पाते क्योंकि वो काफ़ी छोटे होते हैं, वो इतने छोटे होते हैं कि हम उन्हें क्या करते हैं, नंगी आंखों से नहीं देख पाते। सेकंड में बोला गया है they can be seen with the magnifying glass called microscope. तो यहाँ पे हम किस वजह से देख पाते हैं उनको, माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप हमारा क्या है, एक तरह के डिवाइस या इंस्ट्रूमेंट बोल सकते हैं। उसमें क्या होता है, जो हमारी जो छोटी से छोटी चीज़ें वहाँ पे हम उसको क्या करते हैं, मैग्नीफाइंग करके बड़ा करके देख सकते हैं। तो किस वजह से देख पाते हैं हम उनको, माइक्रोस्कोप के देख, स्कोप की वजह से देख पाते हैं। उसमें क्या होता है, माइक्रोस्कोप में मैग्नीफाइंग ग्लास होती है जो काफ़ी छोटी से छोटी चीज़ को बड़ा करके वहाँ पे दिखाती है, ठीक है। जैसे कि हमारी सेल्स की खोज बिना माइक्रोस्कोप के नहीं हो पाई थी, तो सबसे पहले हमने क्या करा था, माइक्रोस्कोप की खोज करी थी और माइक्रोस्कोप के बाद हमारी सेल्स की खोज हो पाई थी। लास्ट में कुछ एग्जांपल देना चाहूँगा, जैसे कि fungus that grows on bread. हमें पता है ब्रेड को अगर हम कुछ दिन वहाँ पे बाहर रख देंगे तो उस पर क्या होता है, फंगस उग जाते हैं, हरे हरे वहाँ पे छींटे पड़ जाते हैं। वो किस वजह से होता है, वो फंगस की वजह से होता है। वो क्या होता है फंगस में, उसे एक तरह से microorganism भी बोलते हैं। It can be easily seen with the help of a magnifying glass और माइक्रोस्कोप। उसको हम किस वजह से, उसको हम देख पाएंगे तो कैसे देख पाएंगे, नंगी आंखों से तो नहीं देख पाएंगे वहाँ पे कौन सा बैक्टीरिया लग रहा है, तो वहाँ पे कैसे देख पाएंगे, मैग्नीफाइंग ग्लास से और माइक्रोस्कोप की मदद से देख पाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन फोर में सिर्फ इतना ही बताना था हमें। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।